हेलो स्टूडेंट्स आज इस वीडियो में हम चैप्टर टू होन नंबर्स एक्ससाइज 2.1 के फर्स्ट फोर कोश्चन सौल करेंगे तो देखें फर्स्ट कोश्चन है राइट था नेक्स थ्री नैच्रल लंबर्स आफ्टर 10,999 इस कोश्चन में हमें 10,999 से बाद के आफ्टर नेक्स थ्री नैच्रल लंबर्स बताने हैं इसके बाद के नेक्स थ्री नैच्रल लंबर्स बताने हैं तो हमें पता है 6 से नेक्स थ्री नैच्रल लंबर्स कोन से होते हैं 7,8,9 अब देखें यह नंबर आए कैसे 6 में मैं 1 एड़ कर दूं तो क्या आएगा 6 प्लस 1,7 ऐसे ह में प्लस वन कर दू तो क्या आजाएगा मेरे पास नाइन तो नेक्स थ्री नेच्रल लंबर्स निकालने के लिए मैं उनमें क्या कर रही हूं प्लस वन करती जा रही हूं तो ऐसे ही 10,999 से नेक्स थ्री नेच्रल लंबर्स निकालने के लिए क्या करेंगे इनमें प्लस वन कर देंगे या वन एड़ कर देंगे तो देखिए अब इसमें हम वन एड़ कर रहे हैं तो नाइन में वन एड़ करेंगे क्या आएगा टैन जीरो कैरी आया वन वन में नाइन एड़ करेंगे टैन जीरो कैरी आया वन वन में जीरो एड़ करेंगे क्या आएगा वन और यहां पर तो क्या है हमारे पास 11,000 तो अब next number निकालने के लिए हम क्या करेंगे 11,000 में one add कर देंगे प्लस one अब देखिए zero में one add करेंगे one और बाकी number हम as it is लिख लेंगे 0011 अब इससे अगला next number निकालने के लिए हम क्या करेंगे इसमें one add कर देंगे one में one add करेंगे क्या आएगा two zero zero one one so the next three natural numbers after 10,999, 11,000, 11,001 and 11,002 so किसी भी number से जह next number निकालने के लिए हम क्या करेंगे उनमें one add कर देंगे तो यह था first question अब second question देखिए second question है write the three whole numbers occurring just before 10,001 occurring just before means ठीक पहले आने वाले so इस question में मुझे 10,001 से ठीक पहले आने वाले three whole numbers बताने है तो एक example देखिए for example मुझे 6 से ठीक पहले आने वाले three whole numbers बताने है तो मुझे पता है 6 से पहले आने वाले whole numbers कौन से हैं 5, 4 और 3 ठीक है ये 3 whole numbers जो है 6 से पहले आने वाले अब देखे ये numbers आए कैसे 6 में से मैं 1- करदू 6 में से बन गए 5 ठीक है फिर 5 में से मैं 1- करूँ तो क्या आ रहा है 4 फिर 4 में से 1- करूँ तो क्या आ रहा है 3 तो ये 3 numbers 6 से जो पहले आ रहे हैं कैसी मिलेंगे इन में से मैं 1,1 क्या कर रही हूं माइनस कर रही हूं तो ऐसे ही 10,001 से ठीक पहले आने वाले होल नमबर पता करने के लिए हम क्या करेंगे 10,001 में से क्या करेंगे 1 सब्टैक्ट कर देंगे तो 10,000 1 में से 1 माइनस करेंगे 1 माइनस 1 0 और बाकी नमबर as it is 0, 0, 0, 1 क्या है हमारे पास 10,000 अब इससे पहले आने वाला एक नमबर बता करने के लिए हम क्या करेंगे इसमें से 1 माइनस कर देंगे हम 10,000 में से क्या करेंगे 1 माइनस कर देंगे अब देखिए इसमें से हम 1- करेंगे 0 में से तो 1- होनी सकता तो हम क्या करेंगे 7 में से carry लेंगे अब 7 वले के पास पर क्या है 0 है यह 7 वले से carry लेगा इसके पास भी 0 है तो यह carry तो नहीं दे सकता फिर यह 7 वले से carry लेगा यह भी 0 है यह भी carry नहीं दे सकता तो हम किस से carry करेंगे 1 से carry करेंगे 1 इसे carry देगा यहां क्या आ जाएगा 10 और यहां क्या रहे जाएगा 0 रहे जाएगा यहां 10 आया अब यह इसे carry देगा यहां क्या आ जाएगा 10 और यहां क्या रहे जाएगा 9 रहे जाएगा फिर यहाँ पे 10 था अब यह इसे carry देगा यहाँ 10 आ जाएगा और यहाँ कह रहा जाएगा 9 रह जाएगा फिर यह इसे carry देगा यहाँ 10 आ जाएगा और यहाँ कह रहा जाएगा 9 रह जाएगा फिर 10 में से 1- करेंगे क्या आएगा 9 और बाकी यहाँ पे 9, 9 and 9 तो क्या है 9999 अब देखिए हमने दो नमबर तो पता कर ली है जो 10,000 वन से पहले आएंगे अब एक और नमबर रह रहा है तो हम क्या करेंगे इस में से भी अब क्या करेंगे वन सब्टैक्ट कर देंगे 9 में से वन गए 8 फिन 9, 9, 9 तो क्या है 9998 So the 3 whole numbers occurring just before 10,000 वन आए 10,000, 9,999 और 9,998 So किसी नमबर से पहले के नमबर निकालने के लिए हम क्या करेंगे उस नमबर में से वन वन सब्टैक्ट कर देंगे तो सेकंड कोशन ये था अब थर्ड कोशन की तरफ चलते हैं थर्ड कोशन है Which is the smallest whole number मतलब सबसे छोटा जो है whole number कोशन है smallest means छोटा whole number कोशन है तो देखे whole numbers कोशन होते हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसी जहां तक हमारी counting चलती जाती है वहां तक जो ये सारी क्या है whole numbers है तो ये सारी क्या है whole numbers है अब whole numbers जो हैं यह कहां से start हो रहे हैं 0 से start हो रहे हैं तो smallest whole number कौन सा हो जाएगा हमारा 0 तो which is the smallest whole number 0 is the smallest so 0 is the smallest whole number अब fourth question की तरफ चलते हैं फोर्थ question है how many whole numbers are there between 32 and 53 इस question में हमें बताना है कि 32 और 53 के between मतलब 32 और 53 के बीच में कितने whole numbers जो है आते हैं तो एक example देखिए 5 और 8 के बीच में कितने whole numbers आ रहे हैं 6 और 7 कितने आ रहे हैं 2 whole numbers आ रहे हैं 6 और 7 यह क्या है 2 whole numbers जो है 5 और 8 के बीच में आ रहे हैं अब मुझे 32 और 53 के बीच में बताना है यह देखिए 32 और 53 दो बड़े number होगे तो इनके बीच में बताने के लिए कि कितने whole numbers आ रहे हैं मैं क्या करूंगी पहले मैं 53 और 32 को subtract कर दूंगी फिर जो आएगा उसमें से जो है 1 माइनस कर 3 माइनस 2 क्या आया 1 5 माइनस 3 2 तो क्या आगया 21 अब जो यह आया है इसमें से भी हम क्या करेंगे 1 माइनस कर देंगे 21 माइनस 1 1 माइनस 1 0 और 2 तो मतलब 20 आया हमारे पास सो देर आर 20 होल नंबर्स बिट्वीन 32 और 53 मतलब 32 और 53 के बिट्वीन में 20 होल नंबर्स आएंगे तो आज हमने 1st 4 कोशन सोल करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब थैंक यू